दोस्तों, हमने अपने वीडियो में कई नामी एक्टर्स और एक्ट्रेसेस की बात करी है और उनके जीवन के किस्सों को सुनाया है, लेकिन आज का ये वीडियो थोड़ा अलग और स्पेशल है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम उस मशहूर गायक की बात करने वाले हैं जिसने अपने बचपन में काफ़ी संघर्ष देखा, लेकिन एक गायक बनने के बाद उसकी आवाज़ ने कई लोगों के दिलों पर राज किया। उसने अपना एक नया मुकाम हासिल किया। उसकी लोकप्रियता इतनी अधिक थी कि उसकी अंतिम यात्रा में करीब दस हज़ार लोग उसे आखिरी विदाई देने पहुंचे और वो आवाज़ की शक्ल में अमर हो गया। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं गुजरे ज़माने के मशहूर प्लेबैक सिंगर Mohammed Rafi के बारे में, जिन्होंने अपने गानों से लाखों करोड़ों लोगों को एंटरटेन किया। हालांकि किशोर कुमार के आने के बाद उनकी लोकप्रियता थोड़ी कम हो गई, लेकिन उनकी आवाज़ का जादू कभी कम नहीं हुआ। वे गाने से पहले इतना प्रैक्टिस करते थे कि मानो वो कोई नए गायक हो। एक बार गाते-गाते उनके मुंह से खून तक निकल गया था। आज के वीडियो में हम उनके शुरुआती करियर के साथ-साथ सिंगिंग करियर और निजी जीवन से जुड़ी कुछ अनसुनी कहानियों के बारे में बताएंगे, इसलिए जानने के लिए वीडियो के अंत तक ज़रूर बने रहें। चलिए बिना समय गवाए इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, उनका जन्म 24 सितंबर साल 1924 को पंजाब के कोटला सुल्तान सिंह में एक मुस्लिम परिवार में हुआ था। हालांकि उनके एजुकेशन के बारे में कोई जानकारी नहीं है। कहा जाता है कि बचपन से ही उनकी आवाज़ काफ़ी अच्छी थी, लेकिन उन्हें गाना गाने में दिलचस्पी तब आई जब उन्होंने एक फ़कीर को गाना गाते हुए सुना। आपको बता दें कि उस फ़कीर ने ही उनके जीवन में सबसे बड़ा बदलाव लाने का काम किया था। रफ़ी साहब का निकनेम पीको था। जी हाँ, बचपन में लोग उन्हें ज़्यादातर पीको कहकर बुलाते थे। हालांकि साल 1935 में उनके पिता लाहौर शिफ्ट हो गए, जहां भाटी गेट के नूर मोहल्ला में वो एक सैलून में काम करने लगे। जैसा कि हमने अभी-अभी कहा कि रफ़ी साहब के जीवन में टर्निंग पॉइंट तब आया जब उन्होंने फ़कीर को गाना गुनगुनाते हुए देखा। वहीं से वो भी गाना गुनगुनाने लगे और बाल काटते हुए वे हमेशा गाना गुनगुनाया करते थे। एक बार जब वो इसी तरह बाल काटते हुए गाना गुनगुना रहे थे तो पंडित जीवन लाल भी बाल कटवाने के लिए वहीं पर पहुंचे थे। रफ़ी साहब अमृतसर स्टाइल में वारिस शाह का हीर गुनगुना रहे थे। इस आवाज़ में एक जादू था जिसने जीवन लाल को प्रभावित किया। जीवन लाल ने रफ़ी को ऑडिशन के लिए बुलाया, जिसे उन्होंने बहुत आसानी से पार कर लिया। जीवन लाल ने ही उन्हें पंजाबी संगीत की ट्रेनिंग दी और रफ़ी साहब गायकी में माहिर होते चले गए। दोस्तों, उन्होंने तेरह साल की उम्र में पहली बार पब्लिक परफॉर्मेंस दिया। हालांकि ये मौका उन्हें संयोग से मिला था।
दरअसल स्टेज पर बिजली ना होने पर उस जमाने के पॉपुलर सिंगर कुंदनलाल सहगल ने स्टेज पर गाने से इनकार कर दिया। ऐसे में आयोजकों ने रफ़ी साहब को परफॉर्म करने के लिए कहा और इस तरह लोगों के सामने तेरह साल के रफ़ी साहब अपनी आवाज़ का जादू दिखाने लगे। खैर, अभी उनके जीवन में कोई लोकप्रियता हासिल नहीं हुई थी, लेकिन शायद उन्हें भी नहीं पता था कि वे एक दिन बहुत बड़े गायक बनेंगे जिसकी आवाज़ के लोग दीवाने हो जाएंगे। बात करें उनके आने वाले दिनों की तो वे डायरेक्टर श्याम सुंदर की मदद से फिल्मों में आए। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने। उनका पहला गाना गाल बलूच फिल्म का परदेसी सोनियो ओ हीरिए था। उन्होंने हिंदी फिल्म में गाना गाने की शुरुआत साल 1945 में की थी। अगर आपके मन में ये सवाल आ रहा है कि जब वो बचपन से ही गाना गा रहे थे तो हिंदी फिल्मों में आने के लिए इतना लेट क्यों हो गया, तो आपको बता दें कि रफ़ी साहब 1944 में महज सौ रुपये लेकर मुंबई आए थे और उसके एक साल बाद यानी कि 1945 में जाकर उनका बॉलीवुड गाना आया। उन्होंने बॉलीवुड में अपने सिंगिंग करियर की शुरुआत 1945 में फिल्म गांव की गोरी से किया था और उस गाने के बोल थे आज दिल जो काबू में। उसके बाद ये सिलसिला काफ़ी लंबे समय तक जारी रहा। उन्होंने आने वाले समय में कई बड़ी फिल्मों की गानों में अपनी आवाज़ दी और अपनी आवाज़ का जादू लोगों पर चलाया। उन्होंने कई नामी कलाकारों को अपनी आवाज़ दी, जिनमें धर्मेंद्र से लेके दिलीप कुमार शामिल है। आपको बता दें कि उन्होंने अभिनेता जॉनी वॉकर के लिए 150 गाने, धर्मेंद्र के लिए 114 गाने, देवानंद के लिए 100 गाने, शम्मी कपूर के लिए 190 गाने, शशि कपूर के लिए एक सौ उनतीस गाने और दिलीप कुमार के लिए लगभग 77 गाने गाए। उन्होंने नौशाद, एस डी बर्मन, शंकर जयकिशन, रवि, मदन मोहन, ओ पी नैयर, लक्ष्मीकांत, प्यारेलाल और कल्याण जी आनंद जी जैसे मशहूर संगीतकारों के साथ काम किया। दोस्तों, उनके द्वारा गाए गए पॉपुलर गानों में ये चांद सा रोशन चेहरा, आने से उसके, जो वादा किया वो निभाना, लिखे जो खत तुझे, बहारो फूल बरसाओ, छू लेने दो, ये दुनिया ये महफिल, तारीफ करूं क्या उसकी, पर्दा है पर्दा, मैंने पूछा चांद से, गुलाबी आंखें, दिल के झरोखों में, तेरी गलियों में ना रखेंगे कदम, परदेसियों से ना अखियां मिलाना और बाबू की दुआएं लेती जा जैसे गाने शामिल है। एक किस्सा उनके करियर से जुड़ा जो कुछ इस तरीके से है। देशभक्ति गाने में साउंड इफेक्ट देने के लिए सभी सिंगर्स और कोरस गानों को मिलिट्री वालों के जूती पहनाए गए थे। जूतों की आवाज़ से ही साउंड क्रिएट कर रिकॉर्ड किया गया था। जब रिकॉर्डिंग पूरी हुई तो मोहम्मद रफ़ी के पैरों से खून बह रहा था, लेकिन उनके चेहरे में चमक थी और ये चमक थी उनका पहला हिंदी गाना रिकॉर्ड करने की, जिसकी खुशी में उन्हें अपने पैरों से निकले खून भी नहीं दिखे। दोस्तों, अपने कैरियर के बीच में ही उन्होंने कुछ मौलवियों के कहने पर गाना गाना छोड़ दिया था, लेकिन जब उन्हें ये एहसास हुआ कि उनके फैंस काफ़ी दुखी हैं तो उन्होंने ये कहकर दोबारा से गाना गाना शुरू कर दिया कि वो एक इबादत है।
खैर, वीडियो में आगे बढ़े तो साल 2015 में एक मनोरमा ऑनलाइन नाम के आर्टिकल के मुताबिक रफ़ी साहब ने कुल मिलाकर 7,405 गाने गाए थे, जो अपने आप में एक अद्भुत रिकॉर्ड है और बहुत बड़ा अचीवमेंट भी। क्यूरा के मुताबिक उनका आखिरी रिकॉर्डेड गाना तेरे आने की आस है दोस्त था। दोस्तों, उनके निजी जीवन की बात करें तो उन्होंने अपने जीवन में दो बार शादी किया था। जी हाँ, उनकी पहली पत्नी का नाम बशीरा बीबी था, जिनसे उन्होंने साल 1938 में विवाह किया था और ये रिश्ता अधिक समय तक नहीं चला। साल 1942 में दोनों एक दूसरे से अलग हो गए। दरअसल कहा जाता है कि उनकी पहली पत्नी पाकिस्तान में ही रहना चाहती थी, जबकि रफ़ी साहब भारत में। जब दोनों में कोई सहमति नहीं बनी तब जाकर उनकी पत्नी ने उन्हें तलाक दे दिया और वो पाकिस्तान में ही रहने लगी। उसके बाद साल 1945 में उन्होंने दूसरी शादी की और उनकी दूसरी पत्नी का नाम बल्किश बानो था, जो शादी के बाद बल्किश रफ़ी बन गई। रफ़ी साहब के कुल सात बच्चे थे, जिनमें से तीन लड़की थी और चार लड़के। उनके बेटों का नाम शहीद रफ़ी, खलीद रफ़ी, हमीद रफ़ी और सईद रफ़ी था, जबकि बेटियों का नाम यास्मीन रफ़ी, परवीन रफ़ी और नसरीन अहमद था। आपको बता दें कि उनके सभी बच्चे लगभग फिल्मों से दूर हैं, अपनी अपनी प्रोफेशनल लाइफ में व्यस्त हैं। हालांकि किसी के भी बारे में इससे अधिक जानकारी नहीं है। रफ़ी साहब के पिता का नाम हाजी अली मोहम्मद था, जो अपना खुद का दुकान चलाते थे। वहीं उनकी मां अल्लाह हर की एक हाउसवाइफ थी। खबरों के मुताबिक रफ़ी साहब अपने आठ भाई बहनों में दूसरे नंबर पर आते थे, यानी कि वे अपने माता-पिता की सातवीं संतान थे। उनका परिवार काफ़ी रूढ़िवादी परंपराओं वाला था। उनके परिवार में सभी को नाच गाने से बिल्कुल दूर ही रखा जाता था, लेकिन रफ़ी साहब एक अलग किस्म के इंसान थे। उनकी सोच दुनिया में मशहूर होने की थी और वे अपने आप पर कायम रहे। अगर उनकी भी सोच बिल्कुल रूढ़िवादी होती तो शायद तो शायद आज हम इस लेजेंडरी सिंगर की बात नहीं कर रहे होते। खैर, वीडियो में आगे बढ़े तो उनके कामों के लिए उन्हें कई सारे पुरस्कारों से नवाजा गया। कई सारे पुरस्कार के लिए वे नामांकित भी हुए। जी हाँ, उन्होंने फिल्मी दुनिया और लोगों को जो दिया है वो कभी ना भूलने वाला है। शायद जब तक दुनिया रहेगी और लोगों को गाना सुनने की आदत रहेगी तब तक रफ़ी साहब अपनी आवाज़ के रूप में जिंदा रहेंगे। कहते हैं कि जो इस दुनिया में आता है वो एक ना एक दिन ज़रूर जाता है और रफ़ी साहब भी इसी तरह इस दुनिया से रुखसत हो गए। इकतीस जुलाई साल 1980 को 55 साल की उम्र में दिल का दौरा पड़ने से उनकी मृत्यु हो गई। वो लोगों के दिलों में जिंदा है। कहा जाता है कि उनकी अंतिम विदाई में करीब दस हज़ार लोग पहुंचे थे। वेल, उनके जीवन के इस कहानी को यहीं पर समाप्त करते हैं और उम्मीद करते हैं कि आपको उनकी ये जीवनी पसंद आई होगी। अगर आप उनके द्वारा गाए गए गानों और उन्हें पसंद करते हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और ऐसे ही अनसुनी जीवनी के बारे में जानने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।